Myself Sasi and today we are going to discuss about advanced Excel for beginners to work smarter and faster. आज की इस वीडियो में मैं आपको advanced Excel में smart work करने के लिए बताऊंगा जिससे आप कम से कम टाइम में correct data output ला सको. आज की इस discussion में मैं try करूंगा कि छोटी छोटी कुछ Excel की tricks और important shortcuts भी Excel में कैसे useful होता है बताए जाएगा. जैसे की किसी भी चीज को जानने के लिए सबसे पहले आपको थोड़ा सा time तो देना ही पड़ता है. आज ये start करते हैं. सबसे पहले हम नया Excel का workbook open करेंगे. तो अपना cursor सबसे पहले file पे लेके जाएंगे. यहाँ पे new का option आएगा. new पे क्लिक करिए और blank workbook पे क्लिक करिए. अब देखिए एक यहाँ पे आपको जो है Excel का नया seat open हो गया है. ठीक है. अब यहाँ पे बहुत सारे option है. home, insert, page layout, formula, data, review, view, developers. सबका अलग-अलग काम है. ठीक है. यहाँ पे आपको जो है minimize का button मिलता है इस screen में. maximize का मिलता है. और sit close करने का भी button मिलता है. यह जो field है. यह सबसे बड़ा field है जहाँ पे हम लोग data entry करते हैं अपना output लेने के लिए. यहाँ पे आपको जो है zoom out का, zoom in का option है. यहाँ पे आप जो है sit का नाम change कर सकते हैं. sit के नाम के उपर जो है right click करके इसको rename कर लिजे. जैसे हमने यहाँ पे इसका नाम change कर दिया. ससी. अब यह type को अगर हम color करना चाहें तो type को हम color भी कर सकते हैं. ठीक है? तो ससी को मैंने green कर दिया. आप यहाँ पे हम start करते हैं Excel से. सबसे पहले हम कुछ भी data ले लेते हैं. जैसे हमने name ले लिया, age ले लिया, amount ले लिया, name में हमने डाल दिया ससी, विकास, आजय, राजय एज, age यहाँ पे डालते गए हम, 25, 26, 27, 28, amount हम डालते गए, 100, 200, 300, 400, ठीक है, अब क्या है कि Excel में अगर यह total amount को हमको calculate करना है, तो बहुत सारा option है, अगर data set छोटा है, तो हम plus के through भी कर सकते हैं, अगर data set बहुत बड़ा है, ठीक है, अगर 500 line item है, 1000 है, 2000 है, तो हम उस case में क्या करेंगे, कि यहाँ पर cursor को लाके, total amount जहाँ पर हमको चाहिए, उसी sale में जहाँ पर हम लोग जो amount का total करने वाले हैं, उसके नीचे cursor लाके, और Excel के home option में, auto sum का option है, जब auto sum आप click करेंगे, तो वो क्या करेंगा, auto sum का function, वो data set को पुरा cover करेगा, और total value आपको so करेगा, अब जो है, इसी seat में हमको ससी के नीचे कोई नाम चाहिए, तो हम लोग कैसे करेंगे, या तो यह data को down करके, और नीचे वहाँ पर लिखेंगे, ऐसे, इसको, control एक से cut किये और paste किये, या तो दूसरा shortcut option भी है अपने पास, एक्सेल में, यह पूरी लाइन को सेलेक्ट करिए, और control, shift, plus button, तो यहाँ पर क्या हो गया, कि एक blank line जो है add हो गई, अब यहाँ पर कोई भी नाम आप डाल दीजे, जैसे हमने एक सन्नी डाल दिया, age डाल दिये मन लिजे कि 24, और amount डाल दिये इनका 150, अब यहाँ पर नीचे देखिएगा, जो value हमने auto sum से लगाई थी, यह value dynamic हो जाएगी, अब यहाँ पर 150 के पहले यह value कितना दिखा रहा था, 1000, और जब हम यहाँ पर 150 add कर दिये, तो यह 1150, मतलब यह automatically, Excel यह value को भी calculate कर लिया, ठीक है, Excel में अभी क्या है कि, यह simple format में हमने यह सब design किया, अब अगर name में, बहुत सारे name है, 500, 400, 300, यह जो भी है, और हम यहाँ पर name को चाहते हैं कि, one by one यहाँ वो name जो है filter होके आए, तो हम क्या करेंगे कि name के उपर, select करके, और यहाँ पर filter का option है, यहाँ पर filter मार देंगे, अब filter मारने से फाइदा क्या होता है कि, आपको जिसकी भी value चाहिए, जैसे हमको आजे की value चाहिए, तो केवल आजे की value यहाँ पर दिखेगी, ठीक है, age group में अगर चाहिए आपको, कि नहीं हमको क्योवल, 24 वाला ही चाहिए, ठीक है, तो freeze का option जो है, view में, मिलता है आपको, तो सबसे पहले, जिस column को, जिस line को हमको freeze करना है, वहाँ पर हम cursor अपना लेके जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर देखिए, आपको option मिलेगा, freeze panel, top row, और first column, ठीक है, तो जब हम यहाँ पर click करेंगे, ठीक है, तो यह मेरा क्या हुआ, कि top row जो है, automatically freeze हो गया, अब यह हम नीचे कितना भी cursor लेके जाएं, लेकिन, name का जो first line है, वो freeze है, अब एक ही बार उपर जाने के लिए, हम लोग को control और आप arrow दबा देना होगा, जिससे कि हम लोग, जो भी active cell है, वहाँ पर हम लोग पहुँच जाए, ठीक है, अब यहाँ पर name को, अगर हमको bold करना है, तो name के सामने के सभी cells को, तो सबको select कर लिजे, कैसे select करेंगे, shift और right arrow, ठीक है, और control B, shortcut है bold का, control B, control B से क्या हुआ, कि वो area बोल्ड हो गया है, जिसको हमने select किया था, ठीक है, अभी क्या है कि, यह जो दिख रहा है, इसको थोड़ा साम अच्छा से formatting कर लेते हैं, यह पूरा dataset select करेंगे, ठीक है, home में जाएंगे, और यहाँ पर आपको जो है, home के ही, menu में आपको एक bottom border का option मिलेगा, इस पर click करिए, और अगर सब को border देना चाहते हैं, तो यहाँ से आप border भी दे सकते हैं, कुछ-कुछ चीजे, आज के discussion में, बहुत ही important है, जो कि आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है, अभी क्या है कि, हमको Excel में border देना आ गया, bold करना आ गया, नाम डालना आ गया, filter लगाना आ गया, auto sum करना आ गया, अभी क्या है कि जो border का color है, ठीक है, अभी यह by default Excel क्या करता है, कि आपको black color में ही देता है, अगर आप color change करना चाहते हैं, तो उसी में home के option में, borders में जाएंगे, और line color का यहाँ पर option आता है, ठीक है, जो भी color आप देना चाहते हैं, ठीक है, जैसे हमने यह वाला color दे दिया, यह light blue का, ठीक है, और, यहाँ पर click कर दिया एक बार, अब देखिए यह जो, जो भी area जो हमने select किया था, ठीक है, वो जो है, bold low के आगया, अब यहाँ पर, एक काम और भी करेंगे, जो amount है, amount के लिए यहाँ पर जो comma का option है, वो डाल देंगे ता कि, amount पता चले के 100 rupees में है, 150 rupees में है, यह जो age है, age को थोड़ा सा center में कर लीज़े, अभी एक चीज और बता रहे हैं, कि यह पूरे formatting को, हमको अगर change करना हो, ठीक है, तो हम पूरे area को select कर लेंगे, जिसका formatting हम लोग को change करना है, और font का नाम यहाँ पे, जो भी लेना चाहें, जो भी आपको अच्छा लगए presentation के लिए है, जैसे भी, जैसे हमने यहाँ पे ले लिए times new roman का, और जो font है, उसका size यहाँ से हम बढ़ा घटा सकते हैं, जैसे हमने 12 कर लिया, तो यह थोड़ा से क्या हुगा कि बढ़ा देखके आने लगा, इसको भी कर लेते हैं, तो अब यह header वाले area के self में, हमको कुछ color fill वगरा करना है, ताकि थोड़ा से देखके अच्छा लगे कि हाँ, यह color हमने fill किया है, तो हम क्या करेंगे, कि color वाले, theme color वाले option में जाके, home में ही, यह color हम उसको दे सकते हैं, अब यह चाहें कि यह, जो उपर का heading है, तो थोड़ा से आलग दिखके आए, तो इसको white कर दिजए, थोड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है, अब यहाँ पे, हमको यह चाहिए, कि जब भी हम नाम टाइप करें, तो वहाँ पे duplicate value अगर आती है, तो वो highlight हो जाए, तो हम क्या करेंगे, कि इस area को select करेंगे, यह, के वहल यहाँ पे हमने, example के लिए 5 नाम दिए हैं, ठीक है, यहाँ पे maximum, कितना भी, जितना भी, इसमें sale है, उतना आप डाल सकते हैं, ठीक है, तो conditional formatting में जाएंगे, highlight sales rule पे जाएंगे, ठीक है, duplicate value पे click करेंगे, और okay कर देंगे, तो जब यहाँ पे, देखिए, एक नाम दो बार repeat नहीं हुआ है, लेकिन अगर गलती से भी, यहाँ पे अगर हम चाहें कि एक नाम को दुबारा type करें, तो वो क्या करेगा, कि वो आपको पुरंत indicate कर देगा, कि आपने जो है, यह नाम दुबारा type किया है, ठीक है, Excel में एक चीज और भी, screen में दिखके आती है, कि जैसे हमने यह value select कर लिया, और कोई formula नहीं लगाया, फिर भी यहाँ पे हमको sum का option दिखता है, average कितना है, वो भी दिखता है, total count कितना यह भी दिखता है, ठीक है, minimum इसमें amount कितना है, वो भी दिखा, maximum यह हमने जो यह setting कर लिया है, उसके लिए ऐसा दिख रहा है, क्या होता है, कि जैसे ससी 25 और 100, इस form में लिखे हुए है, और Excel में कभी-कभी, यह data आपको, ऐसे भी मिलेगा, इस case में आप इसको कैसे, इस form में लाएंगे, तो simple सा चीज है, कि इसको copy करिए, control C, फिर right click करिए, या तो जहाँ पे चाहिए आपको यह data, right click करके, और यहाँ देखिए एक transpose का option आता है, या तो आप जो है, paste special में अंदर भी जाएंगे, और यहाँ पे देखिए transpose का option है, यह चोटा-चोटा trick आपको बस इसलिए बता रहे हैं कि, यह daily use में आती है, ठीक है, एक चीज और है यहाँ पे कि, जैसे Excel में हम लोग को बहुत सारे line यहाँ पे दिये हुई है, और कुछ line blank है, और उस blank line के नीचे भी वही उपर का ही value चाहिए हमको, तो एक उसका भी shortcut है Ctrl D, अभी यहाँ पे conditional formatting लगा है है, उसके लिए यह cell highlight हो गई है, ठीक के Ctrl D मतलब की वह उपर की exact value को नीचे दिखाता है, तो अगर हम चाहें तो यह तीन line यह जितना भी line है आगे, उसके नीचे वाले line को select करके Ctrl D करें, ताकि उपर की value जो है नीचे भी दिखाए, अब एक और भी shortcut आपको बता रहे हैं कि यह cell blank है, इस blank cell को हमको delete करना है यहां से, यह तो हम यहां से भी कर सकते हैं, select करके पूरे line को, ठीक है, या तो अगर आपका cursor यहां पर है, तो shift और space दबाएंगे, तो भी line पूरा select हो जाएगा, और Ctrl minus करेंगे, तो यह line minus हो जाएगा, ठीक है, अभी क्या है कि filter का हमने एक option बताया आपको, अभी इसमें कुछ advance option आपको देने जा रहे हैं filter के case में, तो अभी जैसे हम यह filter पूरा select कर लिए, home में गया, filter में गया, custom filter किये, और यहां पर custom filter में यह पूछ रहा है कि आपको यह filter कैसे चाहिए, name के हिसाब से चाहिए, age के हिसाब से यह amount, तो हमने name का ले लिया, और जो order है उसका a to z कर दिया, मतलब alphabetical, ठीक है, तो age से start होता है आजय, तो आजय पहले आ गया, और v से start होता है विकास का, तो विकास नीचे आ गया, vc साब से जो है, जब आप range उसको देके, तब custom filter करते हैं, तो value correct आती है, यहाँ पे जो है, आप यह area को select करके, यही से आप पाइवोट में भी जा सकते हैं, इसको select कर लिजे, और insert के option में, पाइवोट का option आता है, यह click करिए, और यह आपको वहाँ पे, पिछले वीडियो में जैसे मैंने बताया था कि, option पूछता है, कि आपको same sheet में चाहिए है, यह दूसरे sheet में, Excel क्या करता है, दूसरा sheet automatically create करता है, अगर आप directly ओके पर click करते हैं, ठीक है, तो इस type का आपको जो है layout दिखके आएगा, अब यहाँ पे आप जो है, पाइवोट में, यहाँ पे नाम डल दीजिए, नाम के समने, यहाँ पे sum कर दीजिए, total amount का, यहाँ पे आपको sum के उपर जब अब click करेंगे, तो value field setting आती है, जो sum होता है, यह amount का count हो जाता है, यह average, जो भी चाहिए आप, यहाँ से मिल जाएगा, अब यहाँ पे main seat में हैं हम, अब यह अगर area हम select किये, और यहाँ पे एक और भी option हम लगाने वाले हैं, जैसे directly हम यहाँ पे chart लगाना चाहते हैं, ठीक है, तो इस line को select करेंगे, और यहाँ पे normal chart का भी option है, ठीक है, स्टेकल्ट का भी है, और यहाँ पे 3D का भी है, cluster, ठीक है, हम यहाँ पे 3D का चार्ट ले लिए, चार्ट बड़ा सा बड़ा दिख रहा है, इसको हम छोटा कर लिए, अब क्या है कि इस chart में आपको नाम के साथ-साथ उसका age भी दिख के आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपको जो है chart का tool मिलता है, जिसमें आप जो है, यहाँ से आप decide कर सकते हैं, कि आपके लिए कौन सा chart suitable है, या आपको कौन सा अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो हम जो है, यह वाला select किये, या तो यह ले ली जिया, ठीक है, और इस chart के उपर क्या है, कि हमको यह amount पता चल रहा है, कि यह amount है, और यह वाला age है, लेकिन इसके उपर value नहीं दिख रही है, तो हम इस पे chart के उपर right click करेंगे, add data label करेंगे, ठीक है, तो उसके सामने क्या ह होई, कि सब की chart के उपर value आ गया, वैसे ही आप age वाले color में भी data label पर click करेंगे, सब कहीं जा गया, ठीक है, यहाँ पर option आपको आता है, chart type का, यहाँ से आप change कर सकते हैं, 3D में चाहिए, 3D में या जिस color में चाहिए, यहाँ पर color change करने का भी option आता है, आप जो भी type का chart चा आते हैं, वो color यहाँ पर आपको दिखेगा, आप select कर सकते हैं, आज का यह discussion इतना basic बताने का region यही है, कि बहुत सारे लोग छोटे-छोटे गलतियां करते हैं, आप जैसे name के case में, अगर हमको इसका alignment change करना हो, ठीक है, आभी तो name left में है, इसको center में लाना हो, तो यहाँ हम click करेंगे center में आ गया, right करना हो, तो right में आ गया, ठीक है, left करना हो, left में चला गया, किसी-किसी case में, आपको जो है, इस type से दिखता होगा, नाम, ठीक है, उपर जो है, इतना खाली जगा, उस case में क्या होता है, कि यहाँ पर एक option आता है, middle align का, मतलब alignment जो है, आपका left ही र वो value इस type से दिखेगी, अभी यहाँ पर name के ही type में, बाकी के भी age और amount के sale को हमको करना है, तो हम बार-बार वहाँ पर click नहीं करेंगे, name के sale पर click करिए, format printer का option लीजिए, और select करके cursor दबा के, जहाँ जहाँ area पर चाहिए, वहाँ वहाँ कर लीजिए, ठीक है, Excel में ही control C का भी option आता है, copy करने के लिए, control C, Excel में ही control V का option आता है, paste के लिए, control X का option आता है, cut के लिए, ठीक है, तो इस type से हम Excel में, बहुत सारा, चीज short cut में कर सकते हैं, जैसे कभी कभी क्या होता ही, जैसे यह amount है, ठीक है, अब इस amount को हमको जो है, यहीं पर दिखना है, इतने ही area में दिखना है, तो हम इसको क्या करेंगे, कि wrap कर देते हैं, तो यह amount वो पुरा लिखा हुआ है, लेकिन उपर नीचे है, कभी कभी क्या होता है, कि heading जो है, मेरा कुछ जादे हो जाने के वज़ा से, हम लोग को यह wrap text का option यूज करना होता है, अब अगर amount को, हम लोग जो है, थोड़ा सा vertical text में convert करना चाहते हैं, ठीक है, तो यह आपको amount ऐसे दिखता है, अब यह भी area को ऐसा करना चाहते हैं, तो आप amount पे चले ज़िए, format printer में चले ज़िए, और इसको भी select कर दीज़िए, ठीक है, अब अगर जैसे यहाँ, हम example के लिए ही क्यों यह dataset हम काम कर रहे हैं, एक ही dataset के उपर, अगर मन लिजिए कि यह पूरे पाचो cell को हमको merge करना है, और कोई एक ही नाम चाहिए, तो यहाँ पे क्या करेंगे, कि merge cell पे click करेंगे, और ok करेंगे, तो इसमें जो सबसे पह रहेगा, ठीक है, merge cell क्या करता है, कि पाचों को club करके एक नाम दे देता है, जो कि पहला वाला नाम select आपने किया है, ठीक है, फिर unmerge करने के लिए आप फिर CC पे click कर दीजे, अगर गलती से आप से कुछ delete हो गया, और आप चाहते हैं उसको recover करना है, तो हम यहाँ पे क्या क करेंगे, ctrl-z का option दबाएंगे, undo के लिए, ctrl-z से क्या होगा, जो data हम से कलती से delete हो गई है, फिर से reflect कर जाएगी, ठीक है, अब यहाँ पे अगर इसका हमको size बढ़ाना है text का, तो excel के home option में ही increase font size का option दिया रहता है, आप इस पे click करेंगे, automatic font का size increase हो जाएगा, यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे आता है text के color का, text का color जो भी आप करना चाहें, ठीक है, वो change कर दीजे, यहाँ पे bold का option आता है, italic का आता है, underline का आता है, अगर age के जगह पे आजाए का अगर कुछ यहाँ पे percentage बगर लिखा रहता है, तो हम इसको select करते हैं, और यहीं से percentage दबा देते ह अगर ऐसे दिखता अपने को, ठीक है, अगर 27 dollar में है, age के जगह पे amount, यह amount dollar में हमको convert करना है, तो यह सब select करके show करना है, यह dollar क्लिक कर दीजे, यह पुरा amount मेरा dollar में दिखने लगा, इस type से excel में बहुत सारा option है, जो कि आपके काम को बहुत ही आसान तरीके से present करता है, कम स यहाँ पर 00 दिखा रहा है, last में, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कि decrease decimal का option लेंगे, और इसको decrease कर देंगे, और यह क्या होगा कि point के आगे की जो भी value है वो चले जाएगी, तो आज के लिए बस इतना ही, next video में, detail में, और भी हम discuss करेंगे,